छक्के पर छक्का खाया, लेकिन फिर भी जयदेव उनादकट ने हैदराबाद को मैच जिताया। आखिरी ओवर में भयंकर रोमांच आया, पंजाब के मुंह तो लगा लेकिन मैच उनके हाथ न आया। जी हां, आखिरी ओवर का वो रोमांच जिसमें ashutoshsharma और shashanksingh ने इस मैच को, जो हैदराबाद एक तरफा जीत रही थी, एकदम से रोमांच के पीक तक पहुंचा दिया। जी हां, वही ashutoshsharma, वही shashanksingh जो अब पंजाब के नए मैच फिनिशर हैं, मैच जिताऊ खिलाड़ी हैं, नए सुपरस्टार हैं, जिन्होंने करोड़ों फैंस का दिल एक बार फिर से जीत लिया है। तो आज के इस वीडियो में हम उस अति रोमांचक ओवर की पूरी दास्तान सुनने वाले हैं। क्या हुआ कि आखिरी ओवर में जीतने के लिए पंजाब को चाहिए थे 29 रन। गेंदबाजी पैट कमिंस ने थमा दी जयदेव उनादकट के हाथों में कि आपको ये 28 रन डिफेंड करने हैं। अगर 29 रन बना लेंगे पंजाब वाले तो मैच हार जाएंगे हैदराबाद वाले। और सामने थे ashutoshsharma, नॉन स्ट्राइक एंड पर थे shashanksingh, जिन्होंने पिछला मैच अति रोमांचक तरीके से जिताया था। यहां पर दोनों बल्लेबाज फिर से कुछ अनोखा, कुछ अविश्वसनीय करने के मूड में खड़े थे। जयदेव उनादकट अपने ओवर की पहली बॉल फेंकते हैं और सामने ashutoshsharma एक शानदार छक्का लगाते हैं। हालांकि ये नीतीश रेड्डी से चूक जाता है कैच, एक कठिन कैच, लेकिन वो छक्का बन जाता है और पहली गेंद पर 6 रन। अब बाकी की 5 गेंद पर चाहिए थे 23 रन जीतने के लिए। अब जयदेव उनादकट थोड़ा सा असहज हो जाते हैं और वो दूसरी गेंद अपने ओवर की फेंकते हैं वाइड, फिर अगली गेंद फिर से फेंकती है वाइड, यानी अभी तक सिर्फ एक ही गेंद हुई थी और रन बन चुके थे 8। अगली गेंद वो फिर से बिल्कुल सही फेंकते हैं, लेकिन ashutoshsharma बहुत सही शॉट भी लगाते हैं और फिर से जाता है छक्का। यानी कि बीच में ओवर की सिर्फ 2 गेंद हुई थी और रन बन चुके थे 14, यानी अब बाकी की 4 गेंद में रन अब चाहिए थे पंजाब को 15। यानी यहां से मैच अब पंजाब के पक्ष में झुकता जा रहा था और लग रहा था कि ashutoshsharma दनादन मार करके ये मैच आराम से जिता देंगे, लेकिन जयदेव उनादकट भी लगातार संघर्ष कर रहे थे। उन्होंने अपने ओवर की तीसरी गेंद जो फेंकी उस पर आ गए 2 रन, यानी कि अब बाकी की 3 गेंदों पर चाहिए थे 13 रन। अगली जो गेंद फेंकी जयदेव उनादकट ने उस पर भी आ गए 2 रन, यानी कि अब गेंद हो चुकी थी 4 और रन अब चाहिए थे 11, यानी 2 छक्कों से काम बन सकता था। अगर एक छक्का एक चौका लग जाता तो मैच टाई हो जाता। लेकिन अगली जो गेंद फेंकी जयदेव उनादकट ने, और जयदेव उनादकट भी इसी उधेड़बुन में थे कि 2 छक्के खा करके वो अपनी टीम के विलेन नहीं बनना चाहते, उन्होंने इसी उधेड़बुन में गेंद फेंकी और वो हो गई वाइड, यानी गेंदें अब भी 4 थी और रन अब चाहिए थे 10। अब मैच पंजाब के लिए बहुत इजी होता जा रहा था और जो पांचवी गेंद आई उसने इस मैच का परिणाम तय कर दिया, क्योंकि पांचवी गेंद पर ashutoshsharma ने शॉट तो बहुत बढ़िया खेला, ये लगभग एक बाउंसर थी लेकिन वो स्लोअर बाउंसर थी, तो ashutoshsharma ने शॉट तो बढ़िया खेला, बाउंड्री तक गेंद गई भी, लेकिन चूंकि गेंद स्लोअर थी इतनी ज्यादा पावर नहीं उसमें लग पाई बॉल में और वो बाउंड्री तक नहीं पहुंच पाई। तो इस गेंद पर आ गया एक रन, यानी पांचवी गेंद पर आया एक रन। अब एक गेंद पर जीतने के लिए चाहिए थे नौ रन, जो कि अब गेंदबाज इसमें क्या करेगा, गेंदबाज एकदम से सिंपल गेंद फेंकेगा कि भाई छक्का ही तो मार पाओगे, और सामने पहुंच चुके थे shashanksingh। जयदेव उनादकट ने बीसवें ओवर की अंतिम गेंद फेंकी और, और shashanksingh ने सच में छक्का लगा दिया, यानी कि तीन रन कम पड़ गए। पंजाब का स्कोर इतना हो गया कि वो हैदराबाद के स्कोर से दो रन कम पड़ गए। तीन रन बन जाते तो जीत जाते, दो रन बन जाते तो टाई हो जाता, और इस तरह से पंजाब वाले इस मैच को दो रन से हार गए। यहां पर मैंने कहा था शुरुआत में कि जयदेव उनादकट ने छक्के पर छक्का खाया फिर भी मैच जिताया। आप लोग सोच रहे होंगे वाह छब्बीस रन लुटवा दिए बीसवें ओवर में और कह रहे हो मैच जिता दिया। सबर करो सबर करो, बताते हैं मैच कैसे जिताया। मैच एक्चुअली में जयदेव उनादकट ने अपने बीसवें ओवर में नहीं जिताया, बल्कि पंजाब की तरफ से फेंके गए बीसवें ओवर में मैच जिताया था। जी हां, हैदराबाद जब बल्लेबाजी कर रही थी तभी जयदेव उनादकट ने इस मैच को जिता दिया, क्योंकि हैदराबाद की पारी के जो बीसवां ओवर था उसकी अंतिम गेंद खेलने के लिए जयदेव उनादकट ही आए थे और जयदेव उनादकट ने उस अंतिम गेंद पर छक्का लगाया था। सोचिए अगर वो छक्का नहीं लगता तो हैदराबाद का स्कोर जो एक सौ चौरासी हो गया था वो कितना रहता, एक सौ अठहत्तर, और तब पंजाब को ये टारगेट थोड़ा कम मिलता। तो जयदेव उनादकट ने अपने बीसवें ओवर में छक्के पर छक्का तो जरूर खाया, लेकिन जब वो बल्लेबाजी कर रहे थे जो एकमात्र गेंद उन्हें खेलने के लिए मिली थी उस पर उन्होंने बीसवें ओवर की अंतिम गेंद पर जो छक्का मारा उसकी वजह से हैदराबाद ये मैच जीत गया। तो कुल मिलाकर के इस आखिरी ओवर के रोमांच को आपने किस तरह से फील किया, कमेंट करके अपना अनुभव जरूर बताएं। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।